HELLO BACHO, आ गए हम worksheet 17 के साथ। Hope you all are good. तो शुरू करते हैं वर्कशीट नंबर 17 को। तो डेट है भाई 12/8/2020। तो नाम है आप लोग को पता ही है, worksheet 16 से शुरू हो गई है, विद्युत यानी इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो आज हम देखेंगे विभवांतर और विद्युत परिपथ के बारे में। बात करूं बच्चों, विद्युत परिपथ का मतलब होता है इलेक्ट्रिक सर्किट, परिपथ को सर्किट कहते हैं, ठीक है। बात करते हैं इसकी, कह रहा है किसी विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को विद्युत परिपथ कहते हैं। यदि परिपथ खुला हो अथवा कहीं से टूटा टूट जाए तो विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त हो जाता है। मतलब क्या है भाई कि जो सतत कह रहा है ये क्या है, ये पाथ की बात कर रहा है कि अगर कोई भी सर्किट है यानी कोई भी परिपथ है, जब तक वो बंद होगा तब तक तो क्या होगा, उसमें विद्युत धारा का प्रवाह दिखाई देगा। लेकिन जैसे ही वो टूट जाएगा या एक पार्ट से हम हटा देंगे उसे खोलकर, तो क्या हो जाएगा कि उसका प्रवाह समाप्त हो जाएगा। जैसे कि आप जो सर्किट देख रहे हो यहाँ पे देखो, ये सेल लगा हुआ है, ठीक है, ये स्विच है, ये अमीटर है और ये बल्ब है। तो क्या है ये एक देखो पूरा एक कंप्लीट सर्किट सर्किट है, मतलब पथ है, परिपथ है, पूरा एक क्या है, बंद परिपथ है, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, इसके अंदर क्या होगा, विद्युत परिपथ होगा, ठीक है। और ये स्विच है, अगर स्विच चालू होगा तभी, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ से मान लें तोड़ देते हैं, इसे तोड़ के स्प्लिट कर देते हैं, तो क्या होगा कि भाई करंट यहाँ से जाएगा और यहाँ से क्या होगा, बाहर निकल जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो क्या होगा, विद्युत परिपथ नहीं बनेगा, नहीं विद्युत धारा नहीं बनेगा, विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है। बात करें आगे, कह रहा है एक विद्युत परिपथ एक सेल अथवा बैटरी से एक प्लग, कुंजी, विद्युत अवयव अथवा अवयवों तथा संयोजी तारों से मिलकर बना होता है। मतलब क्या कह रहा है भाई, जो सर्किट है यानी परिपथ है, विद्युत परिपथ है, किन से, अवयवों से मिलकर बना होता है। अवयव मतलब होता है कभी कंपोनेंट, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए भाई स्विच, ठीक है, बल्ब, बैटरी, इन सबसे क्या होता है, मिलकर बना होता है, ठीक है। बात करें प्रतीक की, प्रतीक मतलब सिंबल। कह रहा है विद्युत परिपथ में सामान्यतः उपयोग होने वाले अवयव के प्रतीक द्वारा निरूपित किया जाता है। बच्चों ये प्रतीक इंपॉर्टेंट है, कई बार डायरेक्ट एग्जाम में पूछ लेते हैं कि भाई इनके प्रतीक आ, नाम लिखो और प्रतीक बनाओ, ठीक है। तो देखते हैं, ये भाई तार संधि है, ठीक है, खुला हुआ और जुड़ा हुआ, ठीक है। देखो ये तार का सिंबल है, ये देख रहे दोनों तार के सिंबल है, ठीक है। ये क्या है भाई, प्रतिरोध कहते हैं, रेजिस्टेंस कहते हैं, इसको आर से दिखाते हैं, ठीक है।
ये सेल का है, देख रहे हो आप, प्लस और माइनस, ओके। ये है बैटरी का। तो आप लोग के मन में डाउट होगा कि सर एक बार बताओ ये बैटरी और सेल में क्या डिफरेंस है। तो बच्चों सेल क्या होता है, सिंगल होता है। क्या होता है, सिंगल होता है। और बैटरी में क्या होता है, ग्रुप ऑफ सेल होता है। होता तो सेल ही है लेकिन बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो दोनों एक ही बात है, बट सेल में क्या होता है, सिंगल होता है, बैटरी में एक से अधिक हो सकता है। क्लियर। बात करें ये प्लग और कुंजी की, तो क्या है भाई, ये स्विच है, कुछ नहीं है, स्विच है, ठीक है। ये ऊपर वाला देख रहे हो ना आप, ये क्या है, खुली कुंजी यानी ओपन स्विच है, ठीक है। और नीचे वाली क्या है, बंद कुंजी है। अगर बीच में डॉट है, देख रहे हो डॉट बीच में, अगर डॉट है तो क्या होगा, ये बंद कहलाएगी। क्लियर है। ये सिंबल किसका है भाई, बल्ब का है, ठीक है। ये अमीटर आपको लास्ट में बताया था कि अमीटर क्या है भाई, विद्युत धारा को नापने के काम आता है, ठीक है। और इसका एसआई यूनिट क्या है, एम्पियर है, ठीक है। ये है वोल्टीमीटर, ये किसको नापने के काम आता है, ये विद्युत विभवांतर को नापने के काम आता है, यानी वोल्ट को नापने के काम आता है, ठीक है। क्लियर है। तो बच्चों चलते हैं ऊपर, यहां बात कर रहा है भाई विभवांतर की, तो क्या कहते हैं इंग्लिश में विभवांतर को, सोचो एक बार, बताओ भाई, नहीं बोल पा रहे। इंग्लिश में बताया था पहले, किसी को याद नहीं है? चलो नहीं याद है तो कोई बात नहीं। तो इसे कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। क्या कहते हैं भाई, पोटेंशियल डिफरेंस। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है किसी धारावाही विद्युत परिपथ केंद्र बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर को उसके कार्य द्वारा परिभाषित करते हैं। कहने का मतलब है कि अगर हमें विभवांतर करना है, यानी विभवांतर पता करना है कितना है, तो हमें दो पॉइंट्स के बीच, ठीक है, विद्युत को देखना पड़ेगा, ठीक है। दो पॉइंट्स के बीच अगर हम विद्युत धारा को प्रवाहित करेंगे, ठीक है, तो कैसे निकालते हैं, इसके कार्य द्वारा निकालते हैं, यानी वर्क द्वारा निकालते हैं। विभवांतर यानी जो वोल्ट है उसको कैसे निकालते हैं, दो बिंदुओं के बीच में जो कार्य होता है, मतलब विद्युत धारा को यहां से लेके यहां तक पहुंचाने में जो कार्य होगा उसके कार्य के द्वारा ही विभवांतर को निकालते हैं। अभी देखते हैं, कह रहा है जो एकांक, एकांक मतलब था यूनिट, क्या होता है यूनिट, ठीक है। कह रहा है जो एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले आ, तक लाने में किया जाता है। बिल्कुल भाई, ये क्या होता है, मान लो इस पॉइंट से, पॉइंट ए से कोई विद्युत धारा यानी कोई चार्ज पॉइंट बी तक लाना है, ठीक है, तो काम तो होगा ना इनके बीच में, तो उसी को हम विभवांतर कहेंगे, इसी से हम दिखाएंगे, ठीक है। दिखाते कैसे विभवांतर को, अगर बात करें फॉर्मूले की, तो कह रहा है किया गया कार्य, यानी कार्य को दिखाते हैं डब्ल्यू से, ठीक है।
और बाय क्यू यानी टोटल चार्ज, आपको बताया था पहले भी। तो क्या है भाई, ये बना किसका फॉर्मूला, विभवांतर का, नहीं, और विभवांतर का ऐसा यूनिट क्या होता है भाई, वोल्ट होता है, आपको लास्ट क्लास में बताया था मैंने, ठीक है। आगे बढ़ें, आप देख रहे हो यही लिखा हुआ है V बराबर W by Q, ये W by Q है भाई, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। अब कह रहा है विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट है, बताया मैंने आपको अभी, ठीक है। कह रहा है विद्युत धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच एक कूलम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में एक जूल कार्य किया जाए जाता है तो उन दोनों बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट होगा। इस बात को जरा यहाँ समझते हैं। मान लेते हैं ये दो पॉइंट है, ठीक है, क्या है भाई, दो पॉइंट है। यहाँ से क्या होगा, पॉइंट ए से हमें क्या करना है, एक कूलम चार्ज पॉइंट बी पर ले जाना पड़ेगा। भाई कूलम क्या है नहीं चल रहा पता, तो पिछले वाले जरा वीडियो देख लें, बताया था मैंने, ठीक है। मतलब पॉइंट ए से पॉइंट बी तक क्या करना है, एक कूलम चार्ज ले जाना है, कितना भाई, एक कूलम, ठीक है। और अगर इसमें एनर्जी क्या हो, एक जूल खर्च हो, जूल क्या है भाई, एनर्जी का यूनिट है, एसआई मात्रक जिसे कहते हैं, ठीक है। तो यानी एक पॉइंट ए से पॉइंट बी तक एक कूलम चार्ज लाने में अगर एक जूल खर्च होता है तो हम कहेंगे इसका विभवांतर कितना है, एक वोल्ट। क्या है भाई, एक वोल्ट। यही बात यहाँ पे कही गई है, ठीक है, इसको दिखाया गया है, ठीक है। देखो जरा, एक वोल्ट बराबर एक जूल बटे एक कूलम, ठीक है। इसको ऐसे ही पढ़ते हैं, वन वोल्ट बराबर वन जूल कूलम पर सेकेंड, ठीक है। ये जो सिंबल होता है ये पर सेकेंड का होता है, ठीक है। क्लियर, ऊपर ये माइनस नहीं है, आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। कह रहे विभवांतर की माप एक यंत्र द्वारा क्या आता है, जिसे हम वोल्टीमीटर कहते हैं। आपको दिखाया था मैंने यहाँ पे नीचे इस कॉर्नर में, ठीक है, मैं फिर से दिखा दूंगा अभी आपको लास्ट में। कह रहा है वोल्टीमीटर को सदैव उन बिंदुओं से पार्श्व क्रम में संयोजित करते हैं जिसके बीच विभवांतर मापना होता है। मतलब कहा भाई, पार्श्व मतलब पीछे से, ठीक है, मतलब जिनके बीच में नापना होता है उनके बीच में लगाया जाता है वोल्टीमीटर को। ये देखो, ये रहा वोल्टीमीटर, ठीक है, सिंबल आपको दिख रहा है यहाँ पे वी का, ओके। ये एरो है, एरो दिखाता है कितना उसमें विभवांतर है, ठीक है। बच्चों ऊपर पे आप जो साइंटिस्ट की फोटो देख रहे हो, इसका नाम है अलेक्सेंड्रो वोल्टा, ठीक है। ये इटली के भौतिक विज्ञान थे, यानी साइंटिस्ट थे भाई, क्या थे, साइंटिस्ट थे, जिनके नाम पर ही विभवांतर का एसआई यूनिट का मात्रक वोल्ट रखा गया है, ठीक है। तो ये रहे बच्चों क्वेश्चंस। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं, चार क्वेश्चंस हैं। तो बच्चों आगे हम worksheet 17 के क्वेश्चन पे देखते हैं। कह रहा है यह कहने का क्या तात्पर्य है कि दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है। मतलब कह रहा है कि भाई ये कहने का क्या मतलब है कि दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है। तो देखो भाई कह रहा है यह कहने का तात्पर्य है कि दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर एक वोल्ट होगा।
यदि एक कूलम आवेश, जिसे क्यू से दिखाते हैं हम, को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में एक जूल का कार्य किया जाता है, दिखाते हैं इसको वन वोल्ट बराबर वन जूल, ठीक है, one joule divide by one coulomb, ठीक है। मैंने बताया था ना अभी आपको, एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है, दोनों के बीच में क्या होगा कि अगर हम एक कूलम चार्ज, ठीक है, ले जाने में अगर एक जूल खर्च हो रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे, एक वोल्ट कहेंगे। क्लियर है? फॉर्मूला क्या है वोल्ट का, V बराबर W बाय क्यू, ठीक है, याद रखना इसको, आगे काम आएगा। बात कर रहा है विद्युत परिपथ में आरेख में उपयोग होने वाले अवयव के प्रतीक को खींचिए और बैटरी सेल प्रतिरोध बंद प्लग। क्या कह रहा है भाई, इनके नाम लिखने और इनके अवयव को खींचना है। तो ये मैंने वर्कशीट से इमेज ले लिया, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। तो पहला क्या कह रहा है भाई, बैटरी, देख रहे हो आप बैटरी कैसे बनती है, नाम लिखना है आपको और ये फिगर आपको बना देना है, ठीक है। बात करें अगला है सेल, आप देख रहे हो, ठीक है, ओके। उसके बाद करें प्रतिरोध, आप देख रहे हो प्रतिरोध का मतलब क्या होता है भाई, रेजिस्टेंस कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, मतलब होता है कि अगर कोई भी हम तार लेंगे ना, कोई भी तार लेंगे, कोई भी धातु की तार लेंगे, तो उसमें जब हम विद्युत प्रवाहित करेंगे तो वो जो धातु है ना, कुछ प्रतिरोध मतलब कुछ रुकावट उत्पन्न करती है, ठीक है। ये बहुत कम होता है कई बार तो, ठीक है, इतना कम कि पता भी नहीं चलता, तो उस रुकावट को ही यानी उस रोक को ही हम प्रतिरोध कहते हैं, ठीक है, याद रखना इस बात को। अगला है बंद प्लग, ये देखो ये रहा बंद प्लग, ठीक है। अच्छा, बंद प्लग में दो हैं भाई, एक तो ये है और एक ये है। तो देखो जिसमें बीच में डॉट होता है, देख रहे हो डॉट, उसे कहते हैं बंद प्लग। देखो ये तो होगा ओपन प्लग और ये क्या होगा भाई, क्लोज प्लग, ठीक है। तो इसकी बात कर रहा हूं, इस वाले की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, ओके। और ये तो मैंने फालतू ले लिया, ठीक है, इसकी जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है उस युक्ति का नाम लिखिए जो किसी चालक में सिरे पर विभवांतर बनाए रखने में सहायता करता है। भाई एक बात सोचो कि विभवांतर कब बनेगा, जब उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी। और विद्युत धारा कब प्रवाहित होगी, जब उसमें बैटरी जोड़ेंगे, सिंपल सी बात है। तो सोचना क्या इसमें, कह रहा है उस युक्ति का नाम जो किसी चालक के सिरे पर विभवांतर को बनाए रखने में सहायता करती है, सेल अथवा बैटरी कहलाती है, ठीक है। मैंने आपको सेल और बैटरी का डिफरेंस बता दिया है, घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है। बच्चों हम आगे अगले क्वेश्चन पे कह रहा है बंद और खुले परिपथ में स्पष्ट अंतर कीजिए। तो भाई अगर खुला परिपथ होगा यानी कहीं से तार में कट होगा तो क्या होगा, विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी, ठीक है। और बंद होगा तो क्या होगा, उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी। मान लीजिए यहाँ बल्ब है, यहाँ बैटरी है, ठीक है, यहाँ स्विच है, यहाँ अमीटर है, कुछ भी है, बस वो चारों तरफ से क्या होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए, ठीक है। तो उसमें धारा, विद्युत धारा प्रवाहित होगी और खुले में नहीं होगी।
तो यही बात यहाँ पे लिखी गई है, कह रहा है खुला परिपथ और बंद परिपथ क्या होता है। खुला परिपथ वह परिपथ जिसमें कोई भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो रही हो, और बंद परिपथ वह परिपथ जिसमें विद्युत धारा प्रवाह जारी हो, यह धारा प्रवाहित हो रही हो। उदाहरण के तौर पर आप समझ सकते हैं कि जब आपका स्विच बंद होता है तो परिपथ खुला होता है, उसमें कोई कनेक्ट नहीं होती है। जैसे स्विच ऑफ ऑन ऑफ करने करते हैं तो क्या है कि जो परिपथ में करंट बनने लगता है और उसमें जो भी जो भी उस परिपथ में यहाँ वस्तु आएगा, ठीक है, वस्तु लगा होता है, ठीक है, ये गलत है, चाहे वो पंखा हो, लाइट हो, क्या होता है भाई, जलने लगता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे यही है कि भाई सीधा बात पूछा गया खुले और बंद परिपथ में क्या अंतर होता है, तो खुले परिपथ में क्या होता है, विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, और बंद परिपथ में क्या होता है, विद्युत धारा का प्रवाह होता है। उदाहरण के लिए जैसे ही आप स्विच ऑन ऑफ करते हैं तो क्या होता है कि अगर वो बंद परिपथ है तो उसमें लगे वस्तुएं जैसे पंखा, लाइट, टीवी, ये सब क्या है, चलने लगती है, ठीक है। तो बच्चों ये थे हमारे वर्कशीट नंबर 17 के क्वेश्चन। बात करूं क्लासरूम वाले बच्चों के लिए तो ज़्यादातर उनके लिए क्वेश्चन दे जाता हूं, ठीक है। आप लोग मुझे बताना कि भाई बल्ब का आविष्कार किसने किया, किसने किया, ठीक है, और कब किया, ठीक है। बल्ब का आविष्कार किसने किया और कब किया, तो इसका जवाब आप या तो कमेंट बॉक्स में या तो व्हाट्सएप ग्रुप पे भेज दें। तो बच्चों ये थी आप लोगों की वर्कशीट, मिलते हैं अगली वर्कशीट के साथ। Good night, till then, bye bye.